Hello everyone, JEE classes परिवार में आप सभी का हार्दिक स्वागत है। मैं हूं प्रियंका शर्मा और आप मेरे साथ अप्लाइड मैथमेटिक्स सेकंड पढ़ते हैं। आप इसे मैथमेटिक्स सेकंड भी कह सकते हैं। तो फटाफट से शेयर कर दीजिए आप इस क्लास को, अपने सभी दोस्तों को बुला लीजिए कि क्लास स्टार्ट होने वाली है। तो जब तक बाकी सब हमें ज्वाइन कर रहे हैं तब तक हम डिस्कस करते हैं कि हमने इससे पहले वाली क्लास में क्या पढ़ा था। देखिए लास्ट क्लास में आप सभी जानते हैं कि हम इंटीग्रेशन पढ़ रहे हैं। इंटीग्रेशन में भी टॉपिक हम पढ़ रहे हैं some special integrals. Special integral कहा जाए या सम इंपॉर्टेंट इंटीग्रल कहा जाए, एक ही बात है। अलग अलग बुक में आपको अलग अलग नाम से ये Chapter मिल सकता है। कुछ बुक में Chapter है ये अलग, कुछ बुक में टॉपिक के नाम से दिया गया है। ठीक है, तो आप अलग अलग बुक में अलग अलग नाम से देखकर परेशान मत होइएगा। चलिए हम बताते हैं लास्ट क्लास में हमने आपको क्या करा दिया था। स्पेशल इंटीग्रल के फॉर्मूले हमने आपको सब बता दिए थे। पिछली दो क्लासेस में हमने फॉर्मूले भी बता दिए थे और उन्हें प्रूफ भी करा दिया था। आज हम उस पर बेस्ड क्वेश्चंस करने वाले हैं। देखिए जैसा कि आप फर्स्ट क्वेश्चन देख पा रहे हैं बोर्ड पर, one upon four plus nine x square. देखो हमें क्या करना है, नाइन एक्स स्क्वायर लिखा गया है, हम इसको ऐसा लिख सकते हैं integration of one upon four plus nine x square को थ्री एक्स होल स्क्वायर लिखा जा सकता है। ठीक है, थ्री एक्स होल स्क्वायर लिखा जा सकता है, कोई प्रॉब्लम नहीं है। डी एक्स क्या हो जाएगा, अब देखो ये जो थ्री एक्स दिया गया है इसको हमने मान लिया t, three x is equal to t. Differential करेंगे, थ्री कांस्टेंट वैल्यू है, x का डिफरेंशियल वन होता है तो ये हो जाएगा d x is equal to d t या d x is equal to d t upon three. Clear है, हम इसको ऐसा लिख सकते हैं। अब देखिए हमने इस वैल्यू को t कह दिया है और dx की वैल्यू हमारी बनकर आई है dt upon three. तो क्वेश्चन हमारा क्या बन जाता है, इसके बाद हमारा क्वेश्चन हो जाता है इंटीग्रेशन ऑफ वन अपॉन, देखो इसको हमने t कहा तो four plus t square into d x को क्या लिख देते हैं हम dt upon three, क्योंकि जैसे हमने इसको t मान लिया तो dx की वैल्यू ये आ गई, it means dt upon three. देखो थ्री कांस्टेंट वैल्यू है, थ्री को बाहर लिया जा सकता है तो हमने इसको लिखा one by three integration of one upon four plus t square d t. अब आप यहां पर आइए, फोर प्लस टी स्क्वायर लिखा है, आप इस फोर प्लस टी स्क्वायर को लिख सकते हैं two square plus t square, तो हमने इस फोर प्लस टी स्क्वायर को लिखा one by three integration of one upon two square plus t square d t. Clear है। अब देखिए यहां से फॉर्मूला लगा देते हैं, हमने फॉर्मूला पढ़ा है एक integration of one upon a square plus x square d x, या आप x square plus a square भी कह सकते हैं। फॉर्मूला होता है one upon a Tan inverse x upon a, ठीक है, प्लस कांस्टेंट ऑफ इंटीग्रेशन तो हम ऐड कर ही देते हैं, तो tan inverse x upon a ये फॉर्मूला हो जाता है। अब अपने क्वेश्चन पर आते हैं। हमारे क्वेश्चन में ए की वैल्यू क्या दी गई है, टू, और एक्स की वैल्यू क्या दी गई है, टी। तो क्वेश्चन क्या हो जाएगा, one upon a, one by three बाहर है, one upon two tan inverse t upon two plus constant of integration c. Clear? अब देखिए, अब हमने जिसको टी माना था उसकी वैल्यू वापस रख देनी है। It means one by six, three into two हो जाएगा tan इनवर्स टी की वैल्यू कितनी है, t is equal to three x है, तो हमने यहाँ पर लिख दिया है three x upon two plus constant of integration c. यही हमारा आंसर है। क्लियर? समझ में आ गया आपको कैसे क्वेश्चन को Solve करना है? आपने पहले थ्री नाइन एक्स स्क्वायर को थ्री एक्स होल स्क्वायर लिखा, फिर थ्री एक्स को आपने टी मान लिया, डिफरेंशियल किया, थ्री कांस्टेंट है, एक्स को डी एक्स, टी को डी टी। डी एक्स की वैल्यू निकालेंगे तो थ्री नीचे आ जाएगा, डी एक्स की वैल्यू हो गई डी टी बाय थ्री, इसको हमने कह दिया टी, तो four plus t square, three constant है बाहर लिखा, one upon four plus t square, four को लिखेंगे टू स्क्वायर। अब फॉर्मूला लगा दिया हमने ये वाला, one upon a tan inverse x upon a, या फिर ऐसा कहिए टी अपॉन ए, क्योंकि हमारे क्वेश्चन में टी है, टी की वैल्यू रख देंगे क्योंकि टी हमने माना था थ्री एक्स को, तो टी की वैल्यू हम रखेंगे थ्री एक्स, तो वैल्यू हो जाएगी three into two six tan inverse three x upon two plus constant of integration c. Clear है? इतना समझ में आ गया? अब चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन पे चलते हैं। देखो ये जो हमने क्वेश्चन लिखे हैं ये टाइप वन के क्वेश्चन हैं, ठीक है। ऊपर हम ये भी लिख देते हैं टाइप वन। टाइप वन में क्या है? टाइप वन में हम इस टाइप के क्वेश्चंस लेंगे। ये क्वेश्चन टाइप वन का है। देखो जो सीधा फॉर्मूला बेस्ड क्वेश्चंस हैं वो हम टाइप वन में रख रहे हैं फिलहाल। ऐसा हो सकता है कि आपको बुक में टाइप वन टाइप टू करके ना दिया गया हो, जैसे one upon a square plus x square d x, इस टाइप का क्वेश्चन रखेंगे हम टाइप वन में, या वन अपॉन प्लस या माइनस कुछ भी हो सकता है, ठीक है। या ऐसा भी हो सकता है x square minus plus a square, इस टाइप का क्वेश्चन रखेंगे हम टाइप वन में। या फिर आप ऐसा कहिए one upon under root a square minus x square d x, या ऐसा कहिए one upon under root x square plus minus a square d x. तो इस पर बेस जितने भी क्वेश्चंस हम बनेंगे इसको हम टाइप वन की कैटेगरी में रख लेते हैं, ठीक है। तो हमने एक क्वेश्चन कर दिया इस फॉर्म का, a square plus x square वाला, ठीक है। अब आगे बढ़ते हैं, सेकेंड क्वेश्चन पर चलते हैं। सेकेंड क्वेश्चन क्या है? देखो ऐसा भी हो सकता है कि बीच में माइनस आ जाए, ऐसा जरूरी तो नहीं है ना बीच में प्लस ही आए हर केस में, माइनस भी आ सकता है। तो हम ले लेते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन इसी टाइप का।
जिसमें बीच में माइनस आ जाता है। ठीक है, x square minus a square भी हो सकता है और x square plus a square भी हो सकता है। क्लियर? जैसे यहाँ पर x square plus a square है, a square minus x square भी हो सकता है। ठीक है, जिस भी फॉर्म में क्वेश्चन दिया जाएगा आपको उसी अकॉर्डिंग आंसर कर देना है। ठीक है, जैसे कि नेक्स्ट क्वेश्चन पर हम चलते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन हमें दिया गया है integration of one upon one minus x square d x. ठीक है, यदि आप इसको Solve करना चाहें तो चाहे तो आप इसको one square minus x square कर लीजिए, इसके बाद a plus b a minus b कर दीजिए, उसके बाद फॉर्मूला आप लगा दीजिए, पार्शियल फ्रैक्शन करने के बाद तब Solve कर दीजिए। एक तो ये उस टाइप से Solve हो जाता है। सेकेंड टाइप हम सीधा फॉर्मूला यूज कर लें। देखो हमने फॉर्मूला पढ़ा है integration of a square minus x square d x, तो ये हो जाता है one upon two a log a plus x upon a minus x plus constant of integration c. ये होता है under root a square minus x square के लिए फॉर्मूला। अब हम अपने क्वेश्चन पर आते हैं, इसको लिख सकते हैं वन स्क्वायर, कंपेयर करते हैं a square minus x square से, तो ए की वैल्यू हमारी आ गई क्वेश्चन में वन, क्या हो जाएगा one upon two a, two into one log a plus x means one plus x upon one minus x plus constant of integration c. One upon two log one plus x upon one minus x plus c, यही हमारा आंसर हो जाएगा। ठीक है, ये उस केस में है जबकि क्वेश्चन कम मार्क्स में पूछा जाता है। कम से हमारा मतलब है मान लिया एक नंबर में दे दिया जाए या दो नंबर में दे दिया, इन केस क्वेश्चन लॉन्ग क्वेश्चन में पूछा जाता है तब आप इसको उसी तरीके से Solve करेंगे जैसे हमने फॉर्मूला प्रूफ किया था। मींस हमें इसको आंशिक भिन्न में तोड़कर Solve करना है। मींस पहले हम इसको लिखेंगे one square minus x square को लिखेंगे one plus x one minus x, then partial fraction करेंगे, देन इंटीग्रेट करेंगे। ठीक है, यदि लॉन्ग क्वेश्चन में आता है तो। क्लियर? अब बढ़ते हैं हम अपने नेक्स्ट क्वेश्चन पर। देखो क्वेश्चन इस टाइप से हो सकता है, मान लिया क्वेश्चन लिखा गया है एक्स स्क्वायर, मान लिया ये लिख दिया जाए। Third question, integration of one upon nine x square minus twenty five, मान लिया ये लिखा जाता है, इसको हमें Solve करना है डी एक्स। क्या करेंगे, पहले तो हमें क्या कर देना है, पहले तो नाइन एक्स स्क्वायर को लिख देना है थ्री एक्स होल स्क्वायर। ठीक है, नाइन एक्स स्क्वायर को लिख देना है थ्री एक्स होल स्क्वायर। ठीक है, ताकि होल स्क्वायर वाली फॉर्म यहाँ से खत्म हो जाए। तो हमने इसको ऐसे लिख दिया, integration of one upon three x square minus twenty five d x. Clear? अब क्या करेंगे, अब ये जो थ्री एक्स है इसको एक कांस्टेंट वैल्यू मान लेते हैं। तो मान लिया three x is equal to t, differential करेंगे, three d x is equal to d t, या आप कह सकते हैं d x is equal to d t upon three. Clear है? अब देखिए क्वेश्चन क्या बन जाएगा, इसको हमने टी कह दिया है तो ये हो जाएगा integration of one upon t square minus twenty five into d x की वैल्यू कितनी आई है, डी टी अपॉन थ्री, तो हमने इसको लिख दिया डी टी अपॉन थ्री। अब देखो ये थ्री कांस्टेंट वैल्यू है, थ्री को बाहर ले लेते हैं, थ्री को हमने बिल्कुल बाहर लिख दिया, हमने ऐसा लिखा वन बाय थ्री। ठीक है, तो वैल्यू हो जाएगी इंटीग्रेशन ऑफ वन अपॉन, ये जो ट्वेंटी फाइव लिखा है इसे आप लिख सकते हैं t square minus five square into d t. Twenty five को फाइव स्क्वायर लिखा जा सकता है। अब क्या करना है, हमारे पास एक फॉर्मूला होता है integration of one upon x square minus a square d x, तो ये हो जाता है one upon two a log x minus a upon x plus a plus c, ये हो जाता है फॉर्मूला। तो अब अपने क्वेश्चन पर आते हैं हम। X की वैल्यू t है, a की वैल्यू फाइव है, तो हम इसको लिख सकते हैं वन अपॉन थ्री तो एज इट इज ही रहेगा बाहर, वन अपॉन टू ए तो टू इंटू फाइव, ठीक है, वन अपॉन टू ए तो two into five log x minus a upon x plus a log t minus five upon t plus five plus constant of integration c. Clear है? इतना समझ में आ गया आपको कैसे Solve कर देना है। अब देखिए अब क्या करेंगे, आ, ये स-, इन सब की मल्टीप्लाई हो जाएगी, वन अपॉन थर्टी हो जाएगा, लॉग t की वैल्यू वापस रख देंगे, t हमने माना क्या था, t हमने माना था थ्री एक्स, ठीक है, t को हमने थ्री एक्स माना था तो थ्री एक्स रख देते हैं यहाँ पर। जैसे ही हम यहाँ पर थ्री एक्स रखेंगे तो log three x minus five upon three x plus five plus constant of integration c, यही हमारा आंसर है। क्लियर, समझ आ गया कैसे Solve करना है। तो ये तो हुए a square plus x square, a square minus x square और x square minus a square वाले क्वेश्चन। अब हम बढ़ जाते हैं रूट वाले क्वेश्चंस पर, ठीक है, रूट वाले क्वेश्चंस पर चलते हैं। अब सबसे पहले नेक्स्ट क्वेश्चन पर चलेंगे। क्लियर हो गया है ना, बस आपको ध्यान रखना है कि किसको हम टी मान लें और कौन सा फॉर्मूला हम यूज कर दें। फॉर्मूले सारे आप याद रखिएगा।
टाइप वन में हम छोटे क्वेश्चंस ले रहे हैं, टाइप टू में हम इस टाइप के क्वेश्चन लेंगे जिसमें थोड़ा बहुत इससे इससे थोड़ी ज़्यादा कैलकुलेशन करनी है। ठीक है, हमने आपको बताया था लास्ट क्लास में कि हम पहले इजी लेवल पे चलेंगे, फिर धीरे धीरे लेवल बढ़ा लेंगे अपना। ठीक है, ताकि आपको क्वेश्चंस को समझने में आसानी रहे। ठीक है, पहले इजी क्वेश्चन करेंगे तो आपको फॉर्मूले याद हो जाएंगे क्वेश्चंस करते करते, तो आप डिफिकल्ट क्वेश्चंस को भी आसानी से Solve कर सकते हैं। ठीक है, चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन पर चलते हैं हम। नेक्स्ट क्वेश्चन हमें दिया गया है integration of one upon one plus four x square d x, ये क्वेश्चन दिया गया है। हाँ जी, जब भी इस टाइप की फॉर्म बने, देखो एक्स स्क्वायर जब भी आपको दिखाई दे और साथ में एक्स ना हो तो हमें उसे होल स्क्वायर वाली फॉर्म बनानी पड़ेगी, ताकि हम उसको माने यदि टी तो डिफरेंशियल हमें क्वेश्चन में मिल जाए, या तो डिफरेंशियल के साथ कांस्टेंट वैल्यू आ जाए, कांस्टेंट वैल्यू को आप बाहर लिख सकते हैं, कोई प्रॉब्लम नहीं है। ठीक है, तो हम क्या करेंगे इसमें, इसको लिख लेते हैं integration of one upon under root one plus four x whole square है, मतलब फोर एक्स स्क्वायर है, तो हम इसको होल स्क्वायर वाली फॉर्म में लिखेंगे, मीन्स हम इसको ऐसा लिखेंगे two x square d x. ठीक है, ऐसा लिख देंगे। अब क्या करेंगे, अब मान लेंगे टू एक्स की वैल्यू टी है, तो हमने मान लिया two x is equal to t, differential करेंगे two d x is equal to d t, या आप ऐसा लिख सकते हो two into one into d x. बताया है हमने आपको कि ये डी एक्स यहाँ क्यों आता है, क्योंकि हम d t upon d x करते हैं तो ये इधर पहुंच जाएगा। एक्स का डिफरेंशियल वन होता है तो इसलिए केवल ये टू इंटू डी एक्स आ जाएगा। क्लियर? तो कंफ्यूज होने की बिल्कुल आवश्यकता नहीं है आपको। तो यहाँ से डी एक्स की वैल्यू आपको मिलेगी डी टी अपॉन टू। अब देखिए क्या बन जाता है क्वेश्चन, क्वेश्चन आपका बन जाएगा integration of one upon under root one plus, इसको हमने टी मान लिया है तो one plus t square into d x की वैल्यू क्या आई, डी टी अपॉन टू। ठीक है, देखो टू कांस्टेंट वैल्यू है, टू को बाहर लिखेंगे तो वैल्यू हो जाएगी, टू को बाहर लिखेंगे तो one by two integration of one upon under root one plus t square d t. ठीक है, अब क्या करना है, देखिए हमने फॉर्मूले लिखे थे integration of one upon under root one a square plus x square या x square plus a square, तो क्या हो जाता है x plus log x plus root a square plus x square या x square plus a square. ठीक है, तो क्या हो जाएगा, देखो हमने इसको लिख दिया one upon two इधर लिख देते हैं पहले फॉर्मूला। फॉर्मूला ये है integration of one upon x square, यहाँ पर a square plus x square वाली फॉर्म बनती है तो हम वही ले लेते हैं, a square plus x square d x. तो ये हो जाएगा log x plus under root a square plus x square plus constant of integration तो आपको जोड़ ही देना है, ठीक है। तो ये हो जाएगा हमारा, यहाँ पर देखो वन को वन का स्क्वायर लिखा जा सकता है, कोई प्रॉब्लम नहीं है, तो वन अपॉन टू बाहर लिखा, ये फॉर्मूला लगाएंगे पहले log x, x means t plus under root a square plus x square, it mean जो वैल्यू यहाँ लिखी गई है वो लिख देनी है हमें यहाँ। तो हम इसको लिखेंगे under root one square plus t square plus c. अब टी की वैल्यू वापस रख लेंगे, टी हमने किसको माना था, टी हमने टू एक्स को माना था, it means one by two log two x plus under root one plus two x whole square plus c. ये टू एक्स होल स्क्वायर खुल जाएगा, ये आ जाएगा फोर एक्स स्क्वायर, तो हमारी वैल्यू आ जाएगी one upon two log two x plus under root one plus two x square. It means हम इसको ऐसा लिख सकते हैं one by two log two x plus under root one plus four x square plus constant of integration c. ठीक है, ऐसे Solve करना है हमें। इन केस ये ऐसा हो जाए, सेम क्वेश्चन प्लस ना होकर यहाँ माइनस आ जाए, तो फॉर्मूला अलग हो जाता है, फॉर्मूला हो जाता है वन माइनस एक्स स्क्वायर वाला, it mean sine inverse x वाला। ठीक है, चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन ले लेते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है हमारा एक्स स्क्वायर माइनस फोर, ये दिया गया है हमें क्वेश्चन। ठीक है, रूट के अंदर लिखा गया है एक्स स्क्वायर माइनस फोर। क्या करेंगे, सीधा सीधा फॉर्मूला लगा देंगे। फोर को आप लिख सकते हैं टू स्क्वायर, हमने इसको लिख दिया एक्स स्क्वायर माइनस फोर, ये क्वेश्चन है, तो हमने लिखा integration of one upon under root x square minus two square d x. अब देखिए इसका क्या फॉर्मूला होता है, x square minus two square का, जैसे हमने अभी लिखा था फॉर्मूला वैसा ही इसका भी फॉर्मूला होता है, integration of one upon x square minus a square d x, ये हो जाता है log x plus under root x square minus a square plus c. ठीक है, तो हम इसको लिखेंगे, देखो क्वेश्चन में x की जगह x ही दिया गया है इस बार, a की वैल्यू कितनी है क्वेश्चन में, a की वैल्यू है टू, तो हम इसको लिखेंगे log X plus under root x square minus two square plus c, या आप कह सकते हैं x plus under root x square minus four plus constant of integration c. Clear? अब एक और क्वेश्चन में बचता है जिसमें हमें a square minus x square वाली फॉर्म बन जाए। ठीक है, तो इस टाइप का एक क्वेश्चन ले लेते हैं, a square minus x square वाली फॉर्म ले लेते हैं। तो ये क्लियर हो गया, a square x square plus a square या a square plus x square तो एक ही बात है। X square minus a square हम कर चुके हैं, a square minus x square बचता है, तो चलिए लेते हैं इस बार a square minus x square वाली फॉर्म। तो हमारे जितने भी पॉसिबल टाइप्स थे, मीन्स फर्स्ट टाइप में जितने भी टाइप बन सकते थे वो हमने आपको बता दिए। देखो क्वेश्चन ये है, क्वेश्चन नंबर सिक्स हो जाता है, इससे पहले वाले में हम चेंज नहीं कर पाए थे शायद क्वेश्चन का नंबर। क्वेश्चन हो जाएगा one upon under root nine minus twenty five x square d x. देखो क्या करेंगे, ये nine minus twenty five x square लिखा गया है, तो हमें क्या कर देना है, इस नाइन को लिख देना है थ्री का square, twenty five x square को लिख देना है फाइव एक्स होल स्क्वायर। ठीक है, आप ऐसा लिख सकते हैं। तो हमने इसको लिखा integration of one upon nine minus five x whole square d x. Clear है, यहाँ तक तो कोई कंफ्यूजन नहीं है। अब क्या करना है, अब फाइव एक्स को मान लेंगे एक नया वेरिएबल, फाइव एक्स को मान लेंगे टी। ठीक है, फाइव एक्स को टी मानेंगे तो वैल्यू क्या हो जाएगी, वैल्यू हमारी हो जाएगी five d x is equal to d t. तो लिखते हैं हम पहले ये, उसके बाद आगे बढ़ेंगे। पहले ये जो वैल्यू हमने बोली है इसको लिख देते हैं। मान लिया हमने five x is equal to t, differential करेंगे five d x is equal to d t, ठीक है, या फिर d x is equal to d t upon five. तो हमारा क्वेश्चन क्या बन जाएगा, देखो हमने इसको टी कहा तो ये हो जाएगा integration of one upon nine minus t square into d t upon five. ये फाइव कांस्टेंट वैल्यू है, फाइव को बाहर लिख लेते हैं, तो ये हो जाएगा one upon five integration of नाइन को लिखा जा सकता है three square minus t square d t. अब देखो आ, हमारे पास एक फॉर्मूला होता है integration of one upon a square minus x square d x, तो ये हो जाता है sine inverse x upon a plus c. तो यही फॉर्मूला हमें लगा देना है, ठीक है, यही फॉर्मूला हमें यहाँ पर लगा देना है, sine inverse x upon a, ठीक है, sine inverse x upon a लगाएंगे। तो आप देखिए यदि अपने क्वेश्चन की बात करें तो ए की वैल्यू थ्री आ जाती है, एक्स की वैल्यू हमारी टी आ जाती है, तो हम इसको लिखेंगे one upon five sine inverse t upon three plus c, one upon five sine inverse t की वैल्यू वापस रखेंगे, टी की वैल्यू कितनी है five x upon three plus c, यही हमारा आंसर है। ठीक है, समझ आ गया। तो टाइप वन में हमारे इसी टाइप के क्वेश्चंस थे। अब हम बढ़ते हैं अपने टाइप टू की तरफ। टाइप टू में क्वेश्चन में थोड़ा और Solve करना, मतलब कैलकुलेशन थोड़ी और करनी है, क्वेश्चन को थोड़ा और Solve करने के बाद हमें फॉर्मूला लगाना, ठीक है। तो कौन कौन से टाइप बन सकते हैं टाइप सेकंड में, मतलब किस किस फॉर्म में क्वेश्चन हो सकता है, देखिए वो बताते हैं हम आपको। टाइप सेकंड में ऐसा हो सकता है क्वाड्रेटिक पोलिनोमियल बन जाए, one upon a a x square plus b x plus c बन जाए, या अंडर रूट के अंदर बन जाए ये वैल्यू जो हमने आपको बताई है, या फिर वन अपॉन में मीन्स डिवाइड में लिखे जाए ये एक्सप्रेशन, या फिर रूट के अंदर आ जाए। मीन्स टाइप सेकंड में इस टाइप के क्वेश्चंस हो सकते हैं कि integration of integration of one upon a x square plus b x plus c, या integration of one upon a x square plus b x plus c, या integration of a x square plus b x plus c. ठीक है, इनमें से कोई भी टाइप बन सकता है। तो सबसे पहले हम बात कर लेते हैं पहले टाइप की। ठीक है, फर्स्ट टाइप क्वेश्चन लिया हमने, क्वेश्चन हमें दिया गया है integration of d x upon x square plus two x plus ten.
ठीक है, तो क्या करेंगे देखो, जब क्वेश्चन इस टाइप का बनता है, क्वाड्रेटिक पोलिनोमियल आपको दिखाई दे रहा है यदि, तो पहले आपको क्या कर देना है। देखो सबसे पहले आपका काम है कि यदि पॉसिबल है, क्वेश्चन के फैक्टर्स हो पा रहे हैं, मीन्स पोलिनोमियल जो लिखा हुआ है उसके फैक्टर्स हो पा रहे हैं, तो आपको फैक्टर्स कर देने हैं। फैक्टर हो पाएंगे तो आसानी से इसे पार्शियल फ्रैक्शन से Solve किया जा सकता है। ठीक है, इस फॉर्म, ये जो हमारा इस Chapter में ये रखा इसलिए गया है क्योंकि इसके फैक्टर पॉसिबल नहीं है। ठीक है, फैक्टर हो जाएंगे तो इससे पहले वाले Chapter का क्वेश्चन बन जाता है, पार्शियल फ्रैक्शन से Solve हो जाएगा आसानी से ही। अब यदि फैक्टर नहीं होते हैं तो हमें क्या करना है, ठीक है, हमें परफेक्ट स्क्वायर बनाना होता है उस फॉर्म में, यदि पार्शियल फ्रैक्शन नहीं होते हैं तो। ठीक है, परफेक्ट स्क्वायर का मतलब होता है हिंदी में पूर्ण वर्ग। पूर्ण वर्ग क्या है? पूर्ण वर्ग मतलब होल स्क्वायर वाली फॉर्म बना देनी है। अब कैसे बनाते हैं हम होल स्क्वायर वाली फॉर्म? पूर्ण वर्ग बनाने के लिए for perfect square, perfect square या पूर्ण वर्ग के लिए क्या करेंगे हम, मान लिया ये लिखा गया है ए एक्स स्क्वायर, ए को हटा ही देते हैं बाहर से, x square plus p x plus q ये लिखा है हमारा, ये पोलिनोमियल है क्वाड्रेटिक। सबसे पहले आपको इंश्योर करना है कि एक्स स्क्वायर का जो कोफिशिएंट है वो वन हो जाए, एक्स स्क्वायर का गुणांक वन हो जाए। सबसे पहले तो आपको ये देखना है, यदि क्वेश्चन में एक्स स्क्वायर का गुणांक वन नहीं है तो आपको एक्स स्क्वायर का गुणांक वन बना लेना है। ठीक है, कैसे बनाओगे? कॉमन लेने के बाद बना सकते हो। कॉमन लेंगे तो जो वैल्यू कांस्टेंट है वो बाहर आ जाएगी, अंदर केवल एक्स स्क्वायर वाली फॉर्म बच जाएगी। क्लियर? सबसे पहले तो ये वाली बात क्लियर हो गई। अब क्या करना है, अब हम क्या करेंगे, एक्स का गुणांक, हमें क्या करना है, एक्स के गुणांक के आधे का square means p upon two square जोड़ेंगे और घटाएंगे और घटाएंगे। ठीक है, add and subtract p upon two whole square. ठीक है, कोफिशिएंट ऑफ एक्स हाफ करेंगे, स्क्वायर करेंगे, वही जोड़ेंगे वही घटाएंगे। ठीक है, ये या यदि ये p है तो p square by p upon two whole square जोड़ना है, p upon two whole square घटाना है। क्लियर? ये नोट पॉइंट लिख लीजिएगा। परफेक्ट स्क्वायर बनाने के लिए हमें क्या करना है। अब अपने क्वेश्चन पर आते हैं। हमारे पास लिखा हुआ है x square plus two x plus ten, ये लिखा गया है। क्या करेंगे हम, पहले देखते हैं फैक्टर पॉसिबल है, दस है, टेन के दो ही प्राइम फैक्टर हैं, टू और फाइव, फाइव इंटू टू टेन हो जाता है, फाइव प्लस टू सेवन हो जाता है, फाइव माइनस टू थ्री हो जाता है। ना तो हमें सेवन चाहिए ना ही थ्री चाहिए, ठीक है, सब पॉजिटिव ही है, मतलब फैक्टर तो पॉसिबल नहीं है। फैक्टर पॉसिबल नहीं है तो परफेक्ट स्क्वायर बनाया जा सकता है। परफेक्ट स्क्वायर बनाते हैं, कैसे बनाएंगे परफेक्ट स्क्वायर? अभी हमने आपको बताया कि x का कोफिशिएंट x के बराबर में जो लिखा है उसका हाफ कर देना है, तो पी बाई टू जैसे हमने इसमें किया, और उसका स्क्वायर करेंगे, देन उसे जोड़ेंगे उसे घटाएंगे। अब यहाँ आते हैं, x का कोफिशिएंट है टू, टू का हाफ करेंगे, टू का हाफ आप जानते हैं वन हो जाता है, वन का स्क्वायर भी वन होता है, तो वन जोड़ेंगे वन घटाएंगे। मीन्स हम इसको ऐसा लिख सकते हैं d x upon x square plus two x plus ten plus one minus one, ठीक है। अब जो हमने ऐड किया है उसको इसके साथ ले लेना है, मतलब ये जो दो वैल्यू है इसके साथ इस वन को ले लेना है। ये वन स्क्वायर है, ये one square. Integration of one upon x square plus two x plus one square plus ten minus one, ठीक है। A square plus B square plus two A B, x into one लिख लें तो भी क्वेश्चन पे कोई फर्क नहीं पड़ेगा। इसका मतलब ये है ये x plus one whole square बन जाएगा, इसको x प्लस वन का होल स्क्वायर लिखा जा सकता है, तो क्या हो जाएगा ये, हमने इसको लिख दिया है x plus one whole square, ये वैल्यू हुई integration of one upon x plus one whole square plus ten minus one क्या हो जाएगा नाइन डी एक्स। ऊपर लिख दीजिए डी एक्स या यहाँ लिख दीजिए, कोई फर्क नहीं पड़ता, ठीक है। अब देखो अब क्या करना है, इस x प्लस वन को मान लेंगे एक नया वेरिएबल, हमने मान लिया x plus one is equal to t है, तो माना हमने x plus one is equal to t, differential करेंगे। आप जानते हैं x का डिफरेंशियल वन होता है, वन का डिफरेंशियल जीरो हो जाता है, तो ये वैल्यू हो जाएगी one plus zero d x is equal to d t, या आप कह सकते हैं d x is equal to d t. तो क्वेश्चन क्या बन जाएगा हमारा, क्वेश्चन बन जाएगा integration of one upon t square plus nine है, नाइन को थ्री स्क्वायर लिख सकते हैं और डी एक्स की वैल्यू डी टी। अब देखिए आप नॉर्मल क्वेश्चन बन गया है, one upon t square plus three square x square plus a square. तो अभी हमने कुछ देर पहले पढ़ा है ये formula one upon a tan inverse x upon a, x means यहाँ पर टी है, t upon three plus c, ठीक है। टी की वैल्यू रख देंगे, टी की वैल्यू क्या है, टी की वैल्यू है x प्लस वन, तो हमने लिखा है इसको One upon three tan inverse x plus one upon three plus constant of integration c. ठीक है, x plus one upon three plus constant of integration c, यही हमारा आंसर हो जाएगा। क्लियर है? ये तो बात हुई यदि प्लस में जोड़ रहे हैं। इन केस प्लस से हमारा मतलब है कि एक्स स्क्वायर पॉजिटिव है। अब यदि ऐसा हो जाए कि एक्स स्क्वायर नेगेटिव हो जाए, इन केस एक्स स्क्वायर जब नेगेटिव हो जाता है तो हम ये नेगेटिव वाली वैल्यू ले लेते हैं। ठीक है, जब एक्स स्क्वायर पॉजिटिव होता है तो आपको पॉजिटिव वाली वैल्यू ले लेनी। पॉजिटिव वाली वैल्यू से मतलब है हम एक वैल्यू प्लस कर रहे हैं, एक वैल्यू माइनस कर रहे हैं। जब एक्स स्क्वायर प्लस में लिखा हुआ है तो आपको जो प्लस वाली वैल्यू है वो इसके साथ लेनी है, उससे फॉर्मूला बनेगा आपका। ठीक है, जब एक्स स्क्वायर माइनस में है तो आप क्या करेंगे, आप माइनस वाली वैल्यू साथ लेंगे, तब आपका होल स्क्वायर वाला फॉर्मूला बन पाएगा। ठीक है, कुछ छोटे छोटे से पॉइंट्स हैं, उन्हें आप ध्यान रखेंगे तो कोई प्रॉब्लम होगी ही नहीं क्वेश्चंस को हमें Solve करने। ठीक है, ये समझ में आ गया है आपको। देखो अब इससे अगले वाले क्वेश्चंस देखिए, अभी तो हमने एक ही टाइप आपको बताया है, इसमें भी नेगेटिव भी हो सकता है, तो इसके आगे वाले जो क्वेश्चंस हैं वो इससे अगली वाली क्लास में Solve करेंगे। आज के लिए आपको जितने क्वेश्चंस हमने करा दिए हैं वो सारे क्वेश्चन Solve कर लेने हैं, उन सबको करके देख लेना है जितने हमने कराए हैं। इसके अलावा भी आपको प्रैक्टिस कर लेनी है, सारे फॉर्मूले आपको रिवाइज कर लेने हैं फिर से। हम इससे पहले प्रूफ करा चुके हैं सभी फॉर्मूले, तो सारे फॉर्मूले रिवाइज कर लेने हैं। वैसे तो जैसे जैसे आप प्रैक्टिस करेंगे आपको सारे फॉर्मूले याद हो जाएंगे, जितना ज़्यादा आप फॉर्मूले यूज़ करेंगे उतना याद होते चले जाएंगे। फिर भी आप देख लीजिएगा एक बार सभी फॉर्मूले को, और जितने क्वेश्चन Solve कराए हैं उस टाइप के क्वेश्चंस, जितने भी उस टाइप के क्वेश्चन है सारे क्वेश्चन Solve करने की कोशिश कीजिएगा। ठीक है, हम उम्मीद करते हैं आपको क्लास तो आज की समझ में आई गई होगी, फिर भी यदि कोई डाउट रहता है तो क्लास को एक बार फिर से देख लीजिएगा। एक बार में नहीं आता है समझ में तो दो या तीन बार देख लीजिएगा, डेफिनेटली आपको पूरी क्लास समझ में आ जाएगी, एक एक पॉइंट जो हमने बताया है वो सब क्लियर हो जाएगा। ठीक है, अब देखिए प्रैक्टिस के लिए आपको पीडीएफ मिल जाएगी टेलीग्राम चैनल से, तो उसके लिए आपको टेलीग्राम चैनल ज्वाइन कर लेना है। टेलीग्राम चैनल का नाम आप स्क्रीन पर देख ही पा रहे हैं, JEC Polytechnic सेमेस्टर क्लासेस। ठीक है, तो ये टेलीग्राम चैनल ज्वाइन कर लीजिएगा। कैसे करना है टेलीग्राम चैनल ज्वाइन ये भी हम आपको बता देते हैं। टेलीग्राम ऐप डाउनलोड कीजिएगा, सर्च कीजिएगा वहाँ पर JEC Polytechnic सेमेस्टर क्लासेस, तो आपको मिल जाएगा हमारा जो जे चैनल है। ठीक है, टेलीग्राम चैनल, तो वहाँ जाकर आप ज्वाइन कर लीजिएगा। यदि नहीं हो पा रहा है तो डिस्क्रिप्शन में लिंक दिया गया है, वहाँ जाकर ज्वाइन कर लीजिएगा। साथ ही इससे पहले वाली क्लासेस जिसने भी नहीं देखी हैं, इससे पहले जो हम क्लासेस करा चुके हैं, देखो इंटीग्रेशन में हम ये लगभग फिफ्थ टॉपिक है, तो इससे पहले वाले Topics हैं, पहले वाले चैप्टर्स कह सकते हैं आप उन्हें, तो वो सारे चैप्टर्स देख लीजिएगा। Integration, integration by substitution, integration by parts, integration by partial fraction, वो जाके देख लीजिएगा। उन सब की प्लेलिस्ट का लिंक भी आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगा, सारी क्लासेस देख लीजिएगा।
तो आपको इससे पहले वाले जितना भी है सब क्लियर हो जाएगा, क्योंकि हम यहाँ पर बहुत सारे फॉर्मूले यूज कर देते हैं डायरेक्ट। वो सब हम इससे पहले वाले क्लासेस में, इससे पहले वाले चैप्टर्स में पढ़ चुके हैं, इसलिए हम डायरेक्ट यूज कर देते हैं। ठीक है, तो आप सारी क्लासेस देखेंगे तो आपको इससे पहले वाला सब क्लियर हो जाएगा। देखिए, जिन्होंने भी, जितने भी स्टूडेंट हैं जो आज हमको पहली बार देख रहे हैं, ऐसे भी स्टूडेंट हैं ना जो हमारे चैनल से आज पहली बार जुड़े हैं, तो जिन्होंने अभी तक चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है वो हमारे JECLASSES यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा, साथ ही अपने सभी दोस्तों को शेयर कर दीजिएगा, जितना पॉसिबल है शेयर कर दीजिए। देखिए, हमारी पूरी टीम आपके लिए मेहनत कर रही है, तो आपका इतना कर्तव्य बनता है कि एटलीस्ट आप शेयर तो करें अपने दोस्तों को, ताकि जैसे आप लाभ ले पा रहे हैं वैसे ही बा-, आपके बाकी सभी फ्रेंड्स को भी इसका लाभ मिल सके। चलिए फिर मिलते हैं हम आपसे नेक्स्ट क्लास में इससे अगले वाले कुछ क्वेश्चंस के साथ। तब तक के लिए आप अपना और अपने परिवार का ध्यान रखिए, मेहनत करते रहिए, घर पर रहिए, सुरक्षित रहिए। धन्यवाद। जय हिंद, जय भारत।